आज मुझे कुछ चटपटा खाने का मन था तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे, इसमें हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें अब हम एक चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे। 12 से 14 कलियाँ लहसुन की डाल देंगे, इन्हें थोड़ा ब्राउन कर लेंगे। इसी के साथ हम दो छोटे टुकड़े अदरक के डाल देंगे। अब इसमें हम दो मीडियम साइज़ के प्याज को डाल देंगे। ये हम रफली काट रखे हैं, इन्हें दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारा प्याज हल्का सा फ्राई हो गया है। तो यहाँ पर हम एक हरी मिर्च डाल दी है, क्योंकि मुझे ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए। गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। अब हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें रफली कटे हुए तीन टमाटर डाल देंगे। टमाटर एकदम लाल होने चाहिए, इससे इसका कलर अच्छा आएगा। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक से टमाटर जल्दी गल जाएँगे। नमक को मिक्स कर देंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसे हम ढक्कन रख के पाँच से छः मिनट लो फ्लेम पर पकाएँगे। पाँच से छः मिनट हो गया है, टमाटर अच्छे से गल गया है। ये देखिए अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिक्सर को ठंडा होने के बाद मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। ठंडा होने तक हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसी बर्तन में चार से पाँच चम्मच तेल डालकर पनीर को फ्राई कर लेंगे। जो मैंने पनीर लिया है, ये लगभग 250 ग्राम पनीर है। पनीर को मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। हम पनीर को हल्का फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। इसको हम पलट के भी फ्राई कर लेंगे। इसी तरह हम बाकी पनीर को भी फ्राई कर लेंगे। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और पनीर को बाहर निकाल लेंगे। फ्राई किया हुआ पनीर किसी का हार्ड हो जाता है तो क्या करेंगे कि पनीर को हल्के गर्म पानी में डाल देंगे। अब एक बर्तन में मैंने तीन चम्मच तेल डाल दिया है। आप चाहे तो तेल कम ज़्यादा भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले डाले हैं। एक चम्मच जीरा, दो लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची और आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन से खाना आसानी से डाइजेस्ट हो जाएगा। लो फ्लेम पर इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। अब हम इसमें जो टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक व हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसको इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम तीन से चार मिनट इसी तरह भूनेंगे। इसे थोड़ा तेल सेपरेट हो जाएगा। इसको हम चलाते हुए पकाएँगे।
हमें इसे पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गया है। अगर आप ये स्टेप करेंगे तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। ये देखिए, अब हम इसमें आधा कटोरा मटर डाल देंगे। ये भी इसी के साथ भुन जाएँगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच नमक। नमक हम स्वादानुसार डालेंगे। हमने नमक पहले टमाटर में भी डाला था। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मटर व मसाले साथ में ही भुन जाएँगे। इस तरीके से भुनने से फ्लेवर अच्छा आएगा। इसको हम इसी तरीके से भूनेंगे। अब हम इसमें आधा गिलास पानी ऐड करेंगे। ये थोड़ा गाढ़ा हो रहा है। अब हम इसमें ढक्कन रख के तीन से चार मिनट पकाएँगे, जिससे हमारी मटर अच्छे से पक जाएगी। और मैंने फ्रेश मटर बॉईल भी नहीं की थी, ये इसी तरीके से पक जाएगी अच्छे से। तो देखिए, इन्हें हमने तीन से चार मिनट पका लिया है। ये देखिए, हमारे मटर बहुत ही बढ़िया से पक गए हैं। इस स्टेज पर अब हम इसमें पनीर ऐड कर लेंगे। पनीर को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। इसको हम चलाते हुए इसी तरह दो से तीन मिनट पका लेंगे। दो से तीन मिनट हो गया है, ग्रेवी गाढ़ी हो गई है, इसका कलर बहुत बढ़िया आ गया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है, सब्जी हमारी बनके तैयार है। आप इसे पूरी पराठे या नान के साथ भी सर्व कीजिए। सब्जी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई है। तो दोस्तों, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।